हाँ आज हम पाढ़ाय माता मंदिर, जिसको हम डीडवाना में जो स्थित है, नमक वाली माता के नाम से भी जानते हैं। इन माता की कारण ही हजारों हजारों साल से नमक निकाले जा रहे हैं। और ये देखो, मैं नमक का झील ही आपको दिखा रही हूँ। देखते हैं नमक का झील। दिख रहा है आपको? सफ़ेद सफ़ेद सफ़ेद, जहाँ जहाँ तक सफ़ेद की पहाड़ ऊंचे ऊंचे टीले दिख रहे हैं, पानी दिख रहा है, वह सब नमक का झील है। इसके पीछे एक कथा है, उस कथा को मैं आपको सुनाती हूँ और साथ के साथ चलती हूँ, सामने दिखाती हूँ। एक समय आज से हजारों साल पहले, कहते हैं ग्यारह सौ पचहत्तर वर्ष पूर्व की कहानी है, एक सेठ रहता था जिसको लोग भैंसा के नाम से पुकारते थे। उसे खूब गायें थी और उस गाय को ये जो आप जगह देख रहे हैं ना, वो जंगल पहले हुआ करता था। इस जंगल में गाय चराने के लिए ग्वाला आता था। उसमें से एक गाय ऐसी थी, एक यहीं पर मंदिर में एक केर का पेड़ है, उस पेड़ के नीचे से, है ना, उस पेड़ के जड़ से माता निकलती और जो चरवाहा, जो सेठ जी का एक गाय थी, उसमें से एक गाय यहाँ आती, खड़ी होती, माता केर के पेड़ के नीचे से निकलती और फिर उसका दूध पीती और वापस केर के पेड़ में समा जाती। ऐसे करते करते काफ़ी दिन हुआ। सेठ लोग तो बहुत चालाक होते हैं। उसने देखा कि भाई सारी गायों को तो दूध आती है, एक गाय जो है सुबह दूध देती है, शाम को दूध नहीं देती। बात क्या है? बात यह है कि ग्वाला ने हो सकता है दूध चुरा लिया होगा, अब बेच देता होगा। उसने ग्वालों को पकड़ा कि तुमने ऐसा क्या किया, बताओ। बोला कि ग्वाला डर गया, बोला कि सेठ जी मैं तो ऐसा कुछ नहीं करता हूँ, मैं तो केवल गायों को चराता हूँ, जैसे सब गायों को चराता हूँ वैसे मैं इसको भी चराता हूँ। बोले कि नहीं, ज़रूर बेचता है दूध। बोला सेठ जी अगर आप कुछ कह रहे हो तो मैं ध्यान कल दूंगा, कल देखता हूँ कि क्या कारण है। तो जब सेठ देखा, सेठ के कहे अनुसार ग्वाला उस गाय पर नज़र रखने लगा जो दूध शाम को नहीं देती थी। उसने क्या देखा कि चार, शाम चार बजते ही वो सब गायों से अलग हो जाती और वही के माता जी के पास जो केर का पेड़ है उस पेड़ के पास आता आती और अपना दूध निकालती, माता जी दूध पीती और वापस केर के पेड़ के नीचे समा जाती। जा कर के उसने ऐसी की ऐसी जो घटना देखी थी वो उसने बता दिया सेठ को। सेठ को विश्वास तो हुआ नहीं, बोला कि तू झूठ बोलता है। दस पंद्रह दिन ऐसे ही चलता रहा। सेठ लास्ट में बहुत व्याकुल हो गया कि आखिर कौन ऐसा है जो कि केर के पेड़ के नीचे से निकलती है, दूध पीती है और केर के पेड़ में समा जाती है। चलो मैं देखती हूँ, मैं देखता हूँ। उसने कहा सेठ ने कि चलो कल मुझे दिखाना। और लेकर के चरवाहा और सेठ जी साथ आए। साथ आए तो सच्ची घटना थी, गाय आई, माता निकली दूध पिया और माता केर के पेड़ में समाने लग गई। सेठ ने उसके चरण पकड़ लिए, कहा कि आप कौन हो? दूत हो, भूत हो, यक्ष हो, गंधर्व हो, कौन हो? क्या आपकी गति मुक्ति नहीं हुई है? अगर गति मुक्ति नहीं हुई है तो मैं चलिए आपकी गति मुक्ति करवा देता हूँ। उसने कहा कि नहीं, मैं यहाँ, माता ने कहा कि नहीं, मैं यहाँ प्रकट होना चाहती हूँ और बताओ इसके बदले तू जो माँगता है, जो वरदान मांगेगा, मैं तेरे, तेरी इस इच्छा को पूरी करूँगी। सेठ ने सोचा कि चलो मैं चांदी मांग लेता हूँ, चांदी खदान मांग लेता हूँ। सेठ तो होते ही पैसे पैसे के बहुत लालची। उसने कहा चांदी की खदान मांग लेता हूँ। माता ने कहा कि चलो मैं तुम्हें चांद, चांदी खदान देता हूँ, है ना, वरदान के स्वरूप देती हूँ। तुम ऐसा करना, आगे आगे अपना घोड़ा लेके चलो और पीछे अपने सारे गायों को लेके जाओ, और जहाँ जहाँ तक तुम्हारे घोड़े और गाय के खूर के निशान पड़ेंगे वहाँ वहाँ तक, जहाँ तक जितनी दूर तक तू देखेगा उतनी दूर तक वो चांदी ही चांदी हो जाएगा। ऐसा माता कह करके केर के पेड़, और लेकिन पीछे मुड़ करके देखना नहीं। जैसे जहाँ पेड़ के अगर देखोगे तो फिर वो बात नहीं बनेगी। सेठ ने क्या किया, अपना घोड़ा को आगे बढ़ाया, पीछे पीछे उनकी गाय चलने लगी। लेकिन माता जैसे ही केर के पेड़ पेड़ से प्रकट होने लगी, भयंकर गर्जना हुई। शायद माता देना नहीं चाहती होंगी कि सेठ को इतने सारे संपत्ति मिले। माता की कृपा। ये देखो कोई पक्षी चिड़िया जा रही है, बहुत संख्या में जा रही है, उड़ रही है। मुझे तो दिखाई पड़ रहा है, पता नहीं आपको दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। तो चलिए कि अब हम आगे कहानी को बताते हैं। हुआ क्या कि जब केर के पेड़ से निकलने लगी माता, भयंकर गर्जना हुई। सेठ डर, शेर डर गया। सेठ जो था ना वो डर गया और आगे बढ़ा और भयंकर गर्जना, पृथ्वी हिलने लगी, आकाश कंपाई होने लगा, वृक्ष टकरा करके एक दूसरे से गिरने लगे, जोर जोर की आंधी चली, बड़े बड़े पत्थर आपस में टकराने लग गए। सेठ घबरा गया कि हुआ क्या, ये सब उसी माता की कृपा से हुआ होगा। उस लड़की ने जो किया है वह उसी लड़की का ये काम है। उसने पीछे मुड़ करके देखा, पीछे मुड़ करके क्या देखता है कि केर की जहाँ पर प्रतिमा थी वहाँ से तो माता का एक ही घुटना निकला था और एक घुटना बाकी रह गया था, माता आधा ही निकली थी। अब वो जाके माता के पैरों पर गिर पड़ा कि हे माँ, आप क्षमा करें मुझे, मैं भूल कर गया हूँ, ये जो चांदी आपने मुझे दिया है माँ, और इतनी ये जो चांदी खदानी मुझे कौन खाने देगा, सारे राजा महाराजे लड़ लड़ा करके मेरे ही कत्ल कर देंगे, मेरी हत्या कर देंगे, मेरा परिवार का नाश हो जाएगा। हे माँ, ये जो चांदी आपने देखा है, जो मुझे दिया है, इसे आप ऐसी सफ़ेद चीज़ में परिवर्तित कर दो जिससे कि हमारा नाम भी चले और हम भी कमा के खाएं और हजारों हजारों साल तक जनता कमा कर खाए। माता ने कहा, तथास्तु, ऐसा कह करके माता अंतर्ध्यान हो गई। और आज हम उसी पाढ़ाय माता के मंदिर में दर्शन करने आए हैं। तो आपको मैंने ये कथा सुनाई है। तो चलिए हम अपने कथा को यहीं विराम देते हैं। और ये जो आप देख रहे हो ना, सफ़ेद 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 सफ़ेद, ये सब नम, नमक के खदानें हैं। नमक के नमक के झील से नमक निकाले जा रहे हैं और वहाँ पर मजदूर देखो काम कर रहा है है ना, बोरियों में नमक भरे जा रहे हैं। ये जो आपको सफ़ेद नमक आपको दिखता है, कहते हैं ना यहाँ से नमक कोई भी व्यक्ति चुरा के नहीं ले जाता है। जो भी व्यक्ति लेता है यहाँ से नमक के खरीद करके ही लेता है। मैं आपको दिखाती हूँ ये नमक, ये देखो नमक है नमक, और यही नमक फिर आगे जा कर के इसका पीसा जाता है और कुछ किया जाता है। ये देख रहे हो साबुत नमक, ये है नमक आपकी। देख, इसी नमक को फिर पीसते हैं और ये नमक हमारे खाने में काम आता है। क्या है पृथ्वी की लीला, क्या है माँ की लीला, ये तो माँ ही जाने। चलिए हम अपने वक्तव्यों को यहीं विराम देती हूँ, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए क्षमा।